Class 6 chapter 14 water. बेटा प्रीवियस वीडियो में हमने वाटर की कैरेक्टरिस्टिक के बारे में पढ़ा। हमने पढ़ा कि जो वाटर है वो थ्री फिजिकल स्टेट में क्या कर सकता है, एग्जिस्ट कर सकता है। Today we will start with the topic water cycle. बेटा water continuously move from the earth to atmosphere and from the atmosphere back to the earth again. तो बेटा जो वाटर है वो कंटिन्यूसली अर्थ से एटमॉस्फेयर में मूव करता है और एटमॉस्फेयर से अर्थ पर अगेन आ जाता है। तो बेटा this circulation of water in nature is called water cycle. तो देखिए वाटर का अर्थ से एटमॉस्फेयर में मूव करना और एटमॉस्फेयर से अगेन अर्थ पर मूव करना और ये जो सर्कुलेशन है वाटर का इस नेचर में, यही हमारा क्या कहलाता है, वाटर साइकिल कहलाता है। तो बेटा water cycle takes place in three steps. जो वाटर साइकिल है वो थ्री स्टेप्स में क्या होता है, कंप्लीट होता है। तो बेटा water is converted into water vapour by many process like evaporation, transpiration. अब देखिए वाटर साइकिल कैसे, कैसे तीन स्टेप्स में कंप्लीट होता है। पहले वाटर क्या है, वाटर वेपर में कन्वर्टेड होता है या तो इवेपोरेशन से या फिर ट्रांसपिरेशन से। फिर क्या होता है, जो वाटर वेपर्स हैं दे राइज अप, वो क्या हो जाती हैं, ऊपर उठ जाती हैं और ऊपर उठकर क्या है, become cooler and condense to form tiny droplet. और जब ये ऊपर पहुंच जाती हैं तो ये ऊपर पहुंचकर क्या हो जाती हैं, ठंडी हो जाती हैं और कंडेंस होकर ये टाइनी ड्रॉपलेट में चेंज होने लग हो जाती हैं और फिर ये एयर में क्लाउड की फॉर्म में फ्लोट करने लगती हैं, है ना। Many droplets come together to form a large droplet, ठीक है। और बहुत सारे ड्रॉपलेट जब आपस में मिलती हैं तो वो एक बड़ी ड्रॉपलेट बना लेती हैं, एक बड़ी बूंद बना लेती हैं, which fall down as a rain, जो रेन की फॉर्म में गिरती हैं। अब बेटा वाटर जो है, वैसे तो वाटर क्या है, बहुत इंपॉर्टेंट है, है ना, और ये हमारे सर्वाइवल के लिए बहुत ज़रूरी है और ये क्या है, हमारे लिए बहुत बेनिफिशियल है। पर बेटा जो वाटर है, वाटर क्या है, एक डिजास्टर भी है। वाटर की वजह से एक डिजास्टर्स भी होता है, यानी कि it excess are both harmful, यानी कि जो वाटर है, वाटर का, वाटर का एक्सेस अमाउंट में या फिर इसकी कमी होना भी क्या है, हमारे लिए हार्मफुल है and can turn into disaster. और ये किस में बदल जाता है, डिजास्टर में बदल जाता है। जैसे आपने देखा होगा कि कहीं-कहीं पर वाटर की बहुत ज़्यादा कमी हो, होती है और वहाँ पर क्या हो जाता है, सूखा, सूखने लगती हैं, ज़मीन सूखने लगती है, वो एरिया सूखने लगता है, ठीक है। तो इसे हम क्या कहते हैं, ड्रॉथ। तो बेटा if in a area the rainfall is not enough over a long period of time, वो एरिया जहाँ पर बारिश बहुत लंबे समय से नहीं हुई हो, तो जिसके कारण क्या हो, होता है, सूखा पड़ जाता है। तो सूखे के टाइम पर जो सॉइल है वो क्या हो जाती है, सूख जाती है और उसमें क्या हो जाते हैं, क्रैक्स डेवलप हो जाते हैं। और जो लैंड है, जो जमीन है बेटा, वो अनफर्टाइल हो जाती है, यानी कि उस पर कोई वेजिटेशंस नहीं उग पाती हैं, यानी कि वहां पर क्या हो जाता है, लॉस ऑफ वेजिटेशन हो जाता है। तो बेटा वाटर की कमी की वजह से, ठीक है, lack of water leads, leads to the death of many animals. और वाटर की कमी से उस एरिया में क्या है, बहुत सारे एनिमल्स की क्या हो जाती है, डेथ होने लगती है, यानी कि वो धीरे धीरे मरने लगती हैं। और जो क्रॉप्स हैं that are affected and there is shortage of food and fodder. अब देखिए ऐसे एरिया में जो क्योंकि क्रॉप अफेक्टेड होती है, इसी वजह से वहां पर हो, क्या हो जाता है, फूड और फूडर की क्या हो जाती है, शॉर्टेज हो जाती है। The level of water in the ponds and well goes down. और उस एरिया में क्योंकि बहुत लंबे समय से बारिश नहीं होती, तो जो हमारे पोन्ड्स हैं, जो वेल्स हैं, उनका जो वाटर लेवल है वो क्या हो जाता है, नीचे पहुंच जाता है, जिसकी वजह से क्या होता है, leads to loss of drinking water and therefore poor health condition. जिसकी वजह से क्या है, ड्रिंकिंग वाटर के लॉस होने की वजह से क्या हो जाता है, वहां पर पुअर हेल्थ कंडीशंस हो जाती हैं, है ना। जो एक्वेटिक जो हमारे प्लांट्स हैं और एनिमल्स हैं वो क्या हो जाते हैं, मर जाते हैं। और जिसकी वजह से क्या होता है बेटा, जो हमारा इकोसिस्टम है, इकोसिस्टम क्या होता है, अफेक्टेड होता है, ठीक है। ऐसे ही बेटा one of the most disaster क्या है हमारा, फ्लड है। तो देखो यूजुअली जब हैवी, मैंने आपको क्या बताया, वाटर की कमी और वाटर का ज़्यादा होना भी हमारे लिए हार्मफुल है, ठीक है। अब तक हमने क्या पढ़ा था कि वाटर हमारे लिए क्या होता है, बेनिफिशियल होता है। तो बेटा जब हैवी रेनफॉल होती है किसी एरिया में, उसकी वजह से क्या होता है, जो नेचुरल डिजास्टर है, फ्लड आ जाती है। तो देखिए आपने अभी कई न्यूज़, न्यूज़ में भी सुना होगा कि कहाँ असम में बाढ़ आ गई, केरला में आ गई, ठीक है। तो देखिए जो floods raise the water level of river, lakes, ponds, causing them to overflow their limit. तो देखिए फ्लड्स की वजह से क्या होता है, जब हैवी रेनफॉल हो जाती है तो उनकी वजह से जो वाटर बॉडीज होती हैं, जैसे रिवर है, लेक है, पोंड है, उनका जो वाटर है वो लिमिट से ऊपर फ्लो होने लगता है। और ये वाटर कहाँ फील्ड में स्प्रेड हो जाता है, विलेजेस में, सिटीज़ में। और कई बार क्या हो जाते हैं, जो विलेजेस होती हैं, सिटीज़ होती हैं, उनको क्या कर देता है, सबमर्ज कर देता है, डुबा देता है। तो देखिए जो फ्लड वाटर है damage the crops, building and dams. और जो फ्लड वाटर है वो क्या है, क्रॉप्स को डैमेज कर देता है, और जो बिल्डिंग्स होते हैं, जो बांध होते हैं, उनको भी क्या कर देता है, डैमेज कर सकता है। तो it carry away animals and many other object with it. तो देखिए जब तेज पानी का बहाव होता है, जब फ्लड आती है तो ये अपने साथ क्या है, बहुत सारे एनिमल्स और किसको जो ऑब्जेक्ट्स होते हैं उनको अपने साथ बहा के ले जाता है। तो देखिए जो पोर्टेबल वाटर है and food supply get affected causing a number of death, और जिसकी वजह से क्या है आपकी जो फूड सप्लाई है और पोर्टेबल वाटर की वजह से क्या है, बहुत सारे लोग क्या है मर जाते हैं। When the flood water recedes many disease and infections spread. और फ्लड वाटर की वजह से क्या होती हैं, क्योंकि जिस एरिया में, में बाढ़ आती है तो पानी के रुकने से क्या है बहुत सारी डिजीज और इन्फेक्शंस क्या है फैल जाते हैं। तो flood water washes the top soil reducing the fertility of land. अब देखिए जो फ्लड आने से क्या होता है कि जो आ, पानी के साथ में क्या है जो फर्टाइल सॉइल है वो भी क्या हो जाती है, आ, उसके साथ बह के चली जाती है। सो स्टूडेंट जो वाटर है वो क्या है, हार्मफुल तो है ही है, यूजफुल तो हमारे लिए है ही है। कभी-कभी ये क्या होता है, इसका हैवी रेनफॉल होना या हम ये कह सकते हैं कि वाटर का एक्सेस अमाउंट में प्रेजेंट होना या वाटर का लेस अमाउंट में प्रेजेंट होना भी हमारे लिए हार्मफुल हो सकता है। अब बेटा हम बात करते हैं कि जो वाटर है, क्योंकि देखिए अगर हम आजकल की बात करें तो जो हमारा ड्रिंकिंग वाटर है, पोर्टेबल वाटर है, उसकी अमाउंट हमारी अर्थ पे बहुत कम है। यानी कि वैसे तो हमारी अर्थ पे थ्री बाई फोर्थ यानी कि फोर में से थ्री पार्ट्स हमारे क्या है वाटर का है, लेकिन बहुत स्मॉल अमाउंट में हमारा ड्रिंकेबल वाटर प्रेजेंट होता है। तो देखिए only a very small part of water available on the earth is useful for organism. तो there is a need to conserve water, इसीलिए क्या है वाटर को कंजर्व करने की ज़रूरत है। तो there are many ways in which we can conserve water, और बहुत सारे तरीके हैं जिनके थ्रू हम क्या कर सकते हैं वाटर को कंजर्व कर सकते हैं। तो देखिए जो जैसे आप पिक्चर में देख पा रहे हैं, ठीक है, इन दिस पिक्चर, इस पिक्चर में आप देख पा रहे हैं कि क्या है, जब हम नहाने जाते हैं तो बाल्टी में से पानी क्या होता है स्प्लिट होता रहता है। तो यहाँ पर हम टैप को क्या कर सकते हैं, बंद कर सकते हैं, ठीक है। तो टैप को बंद करके हम वाटर को बचा सकते हैं, इनके avoid the wastage of water. Don't keep the tap water running, और हमें जो जो टैप वाटर है उसको नहीं चलाए रहना चाहिए, है ना। तो देखिए प्लांट मोर ट्री, और जो ज़्यादा से ज़्यादा ट्रीज को हमें क्या करना चाहिए, जो प्लांट्स हैं उनको लगाना चाहिए, ठीक है। Grow plant which require less water, ठीक है, जो ग्रो प्लांट्स होते हैं उन्हें क्या है लेस वाटर की जरूरत होती है। रिड्यूस वाटर पोल्यूशन, और वाटर पोल्यूशन को हम क्या है रिड्यूस कर सकते हैं। Build more dam, this will prevent both drought and floods. अब देखिए हमें ज़्यादा से ज़्यादा डैम बनाने चाहिए, जो क्या है जो सूखा है, सूखे के टाइम पे क्या है किसी एरिया को पानी दिया जा सकता है डैम के थ्रू, और फ्लड के टाइम पे क्या है उस हैवी वाटर फ्लो से बचा जा सकता है। तो हार्वेस्ट रेन वाटर, अब देखिए जो रेन वाटर होता है उसको हम हार्वेस्ट कर सकते हैं। तो बच्चों क्वेश्चन ये आता है कि रेन वाटर को हम हार्वेस्ट कैसे करें, ठीक है। तो देखिए collection of rain water from surface on which rainfall and storing it for a future use is called rain water harvesting. तो देखिए रेन वाटर का, अम, सरफेस पे क्या करना, जिस सरफेस पे रेनफॉल होती है वहां पर स्टोरिंग करना फ्यूचर के लिए, वो हमारा क्या कहलाता है, rain water harvesting. Even less rainfall can enable us to collect a lot of water. तो देखिए जहां पर कम बारिश होती है वहां पर हम क्या है, ज़्यादा वाटर कलेक्ट नहीं कर पाते। सो बेटा roof of building can be provide with pipe which carry the rain water to large tanks from where water can be filtered and use. तो देखिए जो बिल्डिंग्स की रूफ्स हैं तो वो क्या है, पाइप के थ्रू हम क्या कर सकते हैं, जो रेन वाटर है उन्हें लार्ज टैंक में, बड़े-बड़े टैंक में हम क्या कर सकते हैं, स्टोर कर सकते हैं। तो देखिए रेन हार्वेस्टिंग के क्या-क्या यूजेस हैं। It reduce the waste of water. इससे हम क्या है, जो वाटर का जो वेस्टेज होता है, जो ऐसे ही बह के चला जाता है, उसको हम रिड्यूस कर सकते हैं। ये हेल्प किस में करता है, clean water which can also be directly use for many activities except drinking. अब देखिए इस, ये क्या करता है, जो क्लीन वाटर है, अ, उसको स्टोर करने में हेल्प करता है, क्योंकि देखिए इसको हम बहुत सारी एक्टिविटीज़ में यूज़ कर सकते हैं, अ, पीने के अलावा हम बहुत सारी एक्टिविटी में इसको यूज़ कर सकते हैं, जो रेन वाटर है उसको हम यूज़ कर सकते हैं। बेटा it help to prevent water logging of drains. अब देखिए कई बार क्या होता है, देखो जब बारिश बहुत ज़्यादा होती है तो जो ड्रेन्स होती हैं, नालियाँ होती हैं, उनमें वाटर लॉगिंग हो जाती है, उससे हम इसको प्रिवेंट कर सकते हैं। It can also be use to recharge ground water and improve the water table. इस जब बारिश होती है तो बारिश के बाद क्या है, कुछ पानी क्या है, ग्राउंड, अ, जो हमारा ग्राउंड है वो भी क्या कर लेता है, एब्जॉर्ब कर लेता है, जिसकी वजह से जो हमारे ग्राउंड वाटर का जो, अम, वाटर टेबल है वो क्या होता है, इम्प्रूव होता है।